क्या आपके एक्ने स्कार ज़्यादा सीवियर है, ज़्यादा डीप या गहरे है, पिगमेंटेड है, या चेहरे की स्किन स्कार की वजह से बहुत ही खराब हो चुकी है? क्या आप जानना चाहते हैं कि इन स्कार्स को ट्रीट करने के लिए कौन-कौन से इफेक्टिव और सेफ लाइट, लेजर और एनर्जी बेस्ड ट्रीटमेंट आजकल अवेलेबल है? तो दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए ही है। आज हम सीवियर एक्ने स्कार में उपयुक्त इन्हीं लेजर ट्रीटमेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। हेलो, मैं doctor Dhananjay Chavan, cosmetic dermatologist और hair transplant surgeon, clear skin and hair MD, Pune. Laser आपके स्किन के ऊपरी लेयर को एक्सफोलिएट करते हैं, निकाल देते हैं, डीप स्किन लेयर में कोलेजन रीमॉड्यूलेशन करते हैं और न्यू सेल ग्रोथ भी प्रमोट करते हैं। यह एक्नी के इंटेंसिटी को भी कम करते हैं लेजर, और तो और यह एक्सेसिव सीबम को भी कुछ हद तक कंट्रोल करते हैं, जिससे आपकी स्किन बेहतर बनती है, एक्ने स्कार बहुत ही कम होने लगते हैं। आपको मालूम है कि लेजर ट्रीटमेंट में दो टाइप के लेजर्स होते हैं, एब्लेटिव या इन्वेजिव लेजर और नॉन एब्लेटिव यानी कि non invasive lasers. Non ablative lasers mild acne scar के लिए ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। माइल्ड स्कार्स के लिए एब्लेटिव लेजर्स की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती। माइल्ड स्कार के ट्रीटमेंट के बारे में भी हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हैं। आज हम मॉडरेट और सीवियर स्कार्स के लेजर ट्रीटमेंट के बारे में आज हम बात करेंगे। देखिए, commonly moderate to severe acne के लिए हम 3-4 मेन लेजर्स या एनर्जी बेस्ड ट्रीटमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। This is common. जैसे कि 10,600 नैनोमीटर CO2 laser या फ्रैक्शनल उसका ही टाइप है CO2 laser, 2950 nanometer erbium YAG laser या fractional erbium YAG laser, microneedle radio frequency या MNRF जिसे कॉमनली बोलते हैं, और 1550 फ्रैक्शनल erbium ग्लास लेजर, ये कॉमन है। इनमें से CO2 laser और erbium YAG laser ablative laser है, यानी कि एब्लेटिव लेजर्स आपके स्कार टिश्यू को, स्किन को वेपराइज करते हैं और उस जगह नई स्किन और कोलेजन टिश्यू पैदा होती है। Ablative lasers इफेक्टिव जरूर है, लेकिन इनके कारण प्रोलॉन्ग एरिथमा या स्किन रेडनेस और पिगमेंटेशन भी हो सकता है, तो इन्हें जरा केयरफुली ही हम यूज करते हैं और इसको केयरफुली यूज करना पड़ता है हमारी जैसे ब्लैक स्किन में। 1550 नैनोमीटर erbium glass laser और MNRF non ablative laser है, यानी कि वो आपके स्किन के एपिडर्मिस को बिना किसी डैमेज के डर्मिस में मेनली काम करते हैं और ट्रीट करते हैं। तो आइए इन एब्लेटिव लेजर्स के बारे में और चर्चा करते हैं और देखते हैं कि वो आपके स्कार को कैसे ठीक करते हैं। लेजर में CO2 laser resurfacing बहुत सालों से वेस्टर्न कंट्री में फेयर स्किन में यूज करते आए हैं और अब इसका एडवांस वर्जन यानी फ्रैक्शनल CO2 laser जो कन्वेंशनल CO2 laser से लेस एब्लेटिव है और कुछ हद तक इंडियन एशियन स्किन में भी यूज किया जाता है, तो एक नया वर्जन है। यह लेजर एक्ने स्कार के ट्रीटमेंट में गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है। फ्रैक्शनल CO2 laser को rolling scar, box scar, ice pick scar और मिक्स स्कार के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि सभी स्कार्स में इस्तेमाल किया जाता है। इसमें बहुत शॉर्ट पल्स लाइट यानी कि अल्ट्रा पल्स एनर्जी या कंटिन्यूअस लाइट बीम का भी हम इस्तेमाल करते हैं। यह लाइट आपके स्किन पर स्कैनिंग पैटर्न में प्रोजेक्ट किया जाता है। इसमें हाई एनर्जी एमिट होती है। यह लाइट बहुत ही फोकस्ड होती है, बहुत पावरफुल होती है। यह लेजर आपकी स्किन के एपिडर्मिस और डर्मिस में कई सारे माइक्रो एब्लेटिव चैनल्स बनाता है। इससे स्किन के अंदर वुंड हीलिंग कैस्केड शुरू हो जाता है, जिससे डर्मिस में कोलेजन प्रोडक्शन, कोलेजन रीमॉड्यूलेशन होता है और स्किन के सारे open pores, ageing spot, acne scar के साथ साथ इंप्रूव होने लगते हैं। यह प्रोसीजर PRP यानी कि प्लेटलेट रिच प्लाज्मा ट्रीटमेंट के साथ भी कंबाइन करके इवन इससे बहुत बेटर रिजल्ट आते हैं PRP के साथ कंबाइन करके। इवन ट्रीटमेंट के बाद आपको थोड़ा रेडनेस, स्वेलिंग और स्कैबिंग दिखाई दे सकता है, जो 6 से 8 दिनों में पूरा कम हो जाता है। ट्रीटमेंट के बाद स्ट्रिक्ट फोटो प्रोटेक्शन यानी कि फिजिकल प्रोटेक्शन और सनस्क्रीन यूज करना बहुत जरूरी है। जिन लोगों का स्किन टोन थोड़ा सांवला है, काला है, जैसे कि इंडियन स्किन, उन्हें ट्रीटेड स्किन पर कल्पना होनी चाहिए कि PIH होने की संभावना होती है, इसलिए उन्हें भी केयर लेने की ज़्यादा जरूरत पड़ती है। लेज़र में एक बेहतरीन ट्रीटमेंट और है 1550 नैनोमीटर erbium glass laser. जैसे कि हमने पहले भी कहा है कि यह लेज़र नॉन एब्लेटिव है, यानी कि आपके स्किन को ज़्यादा डैमेज नहीं करता। ये लेज़र डार्कर स्किन टोन में rolling box scar, even open pores और मिक्स स्कार के लिए ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है erbium ग्लास। आपके चेहरे पर जो एक्टिव एक्नी है या फाइन लाइंस या रिंकल्स होते हैं, उन्हें भी erbium glass laser treatment improve करता है। Erbium glass laser colour blind laser है, यानी कि इस लेजर को सारे स्किन टाइप में और सारे स्किन टोन के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
erbium glass laser में आपके स्किन को और सराउंडिंग टिश्यू को मिनिमल डैमेज पहुंचता है, ज़्यादा डैमेज नहीं होता। इस लेजर एनर्जी से जिससे स्किन में नया कोलेजन प्रोडक्शन हो जाता है, स्किन रिजुविनेट होती है और स्कार के साथ स्किन भी इम्प्रूव होती है। इसलिए बहुत ही ये यूजफुल मेथड है और इसे इस्तेमाल करना भी आसान है। थोड़ा महंगा है लेकिन आसान है। इससे मिनिमल साइड इफेक्ट हो सकते हैं और ट्रीटमेंट के तुरंत बाद पेशेंट को स्वेलिंग या थोड़ा सा रेडनेस होता है, लेकिन कोल्ड कॉम्प्रेसेस और मेडिकेशन के साथ ये स्वेलिंग कुछ घंटों में या 2-4 दिनों में ठीक होता है, कुछ प्रॉब्लम नहीं आता। प्रोसीजर के बाद आपको स्ट्रिक्ट फोटो प्रोटेक्शन लेना जरूरी है ताकि हाइपर पिगमेंटेशन या PIH या स्किन डार्कनिंग आपको ना हो। आपको SPF 30 का ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन का इस्तेमाल प्रॉपरली करना जरूरी है, फिजिकल प्रोटेक्शन ले लो। अभी अगला ट्रीटमेंट मॉडलिटी हम देखते हैं वो है माइक्रो नीडलिंग रेडियो फ्रिक्वेंसी, यानी कि कॉमनली MNRF बोलते हैं। माइक्रो नीडलिंग रेडियो फ्रिक्वेंसी या MNRF को deep scar, box scar और atrophic rolling scar, even open pore के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रोसीजर में माइक्रो नीडल स्किन को सिस्टमेटिकली और स्ट्रांगली स्मूथली एंटर करते हैं। ये नीडल स्किन के डीपर लेयर्स में, डर्मल लेयर में रेडियो फ्रिक्वेंसी एनर्जी या RF energy emit करती है। इससे एपिडर्मिस को भी हार्म नहीं पहुंचता। इससे वुंड हीलिंग कैस्केड फिर शुरू हो जाता है, फाइब्रोब्लास्ट एक्टिविटी बढ़ती है और कोलेजन प्रोडक्शन भी होता है। नए टिश्यूज स्किन के नीचे के लेयर में ऊपरी लेयर तक नई टिश्यू आती है। प्रोसीजर के बाद कुछ पेशेंट माइनर डिस्कम्फर्ट फील करते हैं, वेरी माइनर, कुछ माइल्ड स्वेलिंग और रेडनेस भी हो जाता है जो 1 घंटे या 2 घंटे में यूजुअली कम हो जाता है। कुछ केसेस में ट्रीटेड एरिया पे छोटे छोटे स्कैब्स भी दिखाई दे सकते हैं जो खुद ब खुद गिरते हैं। प्रोसीजर से फुल्ली रिकवर होने में 3 से 5 दिन लगते हैं, ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं देता। ये प्रोसीजर बहुत ही इफेक्टिव है क्योंकि यह एक कलर ब्लाइंड टेक्नोलॉजी है, यानी कि किसी भी स्किन टोन के लिए सांवले लोगों में भी ये यूज़ किया जा सकता है। इससे मिनिमाइज्ड एपिडर्मल डैमेज और कम पेन और मिनिमल पेन और स्किन डैमेज हो जाता है। यह प्रोसीजर स्किन के छोटे हिस्सों पर भी किया जा सकता है। MNRF treatment skin के ओवरऑल टेक्सचर को इम्प्रूव करता है और पोस्ट एक्ने रेडनेस को भी कंट्रोल करता है। प्रोसीजर के बाद हमेशा की तरह स्किन प्रोटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। सब लेजर प्रोसीजर को कई बार PRP और सबसिजन या सर्जिकल ट्रीटमेंट के साथ कंबाइन भी करते हैं ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिले।
तो ये थे मॉडरेट या सीवियर एक्ने स्कार के लिए कुछ इफेक्टिव लेजर ट्रीटमेंट। आपके स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर, डर्मेटोलॉजिस्ट को आपकी स्किन को ठीक तरह से एसेस करके आपके लिए सही लेजर बाकी ट्रीटमेंट मोडालिटी के साथ कंबाइन करना पड़ता है और वो रिकमेंड करते हैं। ज़्यादातर लोगों में मिक्स स्कार होते हैं, इसलिए उन्हें ट्रीट करने के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट मोडालिटीज हमें कॉम्बिनेशन में यूज़ करने की बहुत ज़रूरत होती है। सिर्फ एक ही treatment modality usually best possible results नहीं दे सकते, ऐसा मत एक्सपेक्ट करो, नहीं दे सकते। इनफैक्ट हर एक इंसान में एक ही टाइप का स्कार अलग अलग इंटेंसिटी में या अलग अलग डेप्थ में प्रेजेंट होता है और इसलिए एक्ने स्कार ट्रीटमेंट के लिए हर एक पेशेंट में इंडिविजुअली कस्टमाइज्ड और यूनिक ट्रीटमेंट अप्रोच रखना जरूरी होता है। वो हर एक पेशेंट में अलग होता है। एक्ने स्कार को स्पेशल लाइटिंग में जांच करना बहुत जरूरी है। स्किन का पकरिंग, स्किन मूवमेंट्स पर स्कार का कितना दिखना, अलग अलग एंगल में स्कार को एसेस करना, एग्जिस्टिंग या पिगमेंटेशन को भी हम एसेस करते हैं और स्किन का ओरिजिनल स्किन टोन देखना, ये सब acne scar treatment plan करने के लिए बहुत जरूरी है। मैं आशा रखता हूँ कि आपको इस वीडियो से एक्ने स्कार और लेजर ट्रीटमेंट के बारे में कुछ तो मनचाही इंफॉर्मेशन मिली हो। This is basic. अगर आपके और कोई भी सवाल है तो आप हमारी वेबसाइट www.clearskin.in पे हमें पूछ सकते हो। दोस्तों, सीवियर या मॉडरेट एक्ने स्कार को ट्रीट करने के लिए लेजर ट्रीटमेंट्स वाकई सेफ और इफेक्टिव है, इतना ही ध्यान में रखिए। लेकिन कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट की तरह इसके रिजल्ट्स भी आपके स्किन टाइप और स्कार की सिवियरिटी के अनुसार डिफर होते हैं। आपकी स्किन लेजर ट्रीटमेंट को कैसे रिस्पॉन्ड करती है, इस पर भी रिजल्ट्स थोड़े डिपेंडेंट होते हैं। आपके स्कार का टाइप कौन सा है, उसकी सिवियरिटी क्या है, आपके स्कार कितने गहरे हैं, कितने डीप है, आपके स्किन का टाइप, टोन, टेक्सचर और स्किन कंडीशन कैसी है, इस पर भी आपके ट्रीटमेंट के रिजल्ट्स डिपेंड करते हैं। और तो और आपके लिए ट्रीटमेंट डिसाइड करने वाले आपके स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर रहेंगे, ऐसे एडवांस ट्रीटमेंट करने में वो कितने एक्सपीरियंस है, वो आपके स्कार की जांच कैसे करते हैं, उनके यहाँ कौन कौन से लेज़र अवेलेबल है या वो कौन कौन से लेज़र और बाकी ट्रीटमेंट के साथ आपको कंबाइन करके सजेस्ट करते हैं। इवन आपको क्लिनिक का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, इवन क्लिनिक स्टाफ कितना कॉम्पिटेंट है, आप स्किन की आफ्टर केयर कैसे लेते हैं, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स आपके एक्ने स्कार ट्रीटमेंट के अच्छे रिजल्ट में इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। इसलिए हर एक पेशेंट में एक्ने स्कार के रिजल्ट्स थोड़े डिफर रहते हैं या एक जैसे नहीं आते। अपने डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट कीजिए, उनके ट्रीटमेंट और मेडिकेशन को ज़रूर फॉलो कीजिए और समझ लीजिए, साथ में आपके स्किन की सही तरह से केयर ले, आपको जरूर रिजल्ट मिलेंगे और आपके एक्ने स्कार कम हो जाएंगे, आपकी स्किन बहुत अच्छी दिखने लगेगी। Don't get disturb, don't get frustrated, there is hope. When you have some wish, when you are doing something to reduce acne scar, जरूर वो कम होगे और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। इसी आशा के साथ मैं आपकी रजा ले लेता हूँ। धन्यवाद। All the best.